गुड इवनिंग दोस्तों, आप कैसे हैं? आप सब अच्छे होंगे। ये थी मेरी पसोड़े की थाली जो मैं मंगलवार की ब्लॉग में से हम लगाई है फ्रंट पे। और आज है सोमवार। सोमवार के बज रहे हैं साढ़े चार, पाँच के करीब टाइम हो रहा है और मैं किचन में शाम का काम कर रही हूँ। शाम का क्या, रात की तैयारी कर रही हूँ, जो कि सुबह मुझे बहुत ही ज़रूरी काम करना है। सुबह के टाइम सुबह मुझे बसोड़ा पूजना है, जो कि होली से आठ या नौवें दिन पूजा जाता है, जो कि दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, पूरे भारत में, पूरे पूरे हिंदू धर्म में पूरे रीति रिवाजों के साथ बनाया जाता है। और ये गुड़ गरम कर रही हूँ मैं एक बाउल में। गुड़ यानी कि थोड़े से गुनगुने पानी में गुड़ को पिघला रही हूँ, जिसका मैं पूड़ों के लिए घोल, पूड़े बनाने के लिए जिसका मैं पानी तैयार कर रही हूँ। वैसे तो पूड़े चीनी के पानी में भी बन जाते हैं, लेकिन मैं गुड़ में ही बना रही हूँ, क्योंकि मैंने अपने घर में गुड़ के बनते देखे हैं तो मैं गुड़ के ही बना रही हूँ। वैसे मेरी सास चीनी के ही बना लेती है, कई बार उन्होंने मेरे सामने भी चीनी के ही बनाए हैं, लेकिन वो इतने अच्छे नहीं लगते, थोड़े वाइट वाइट से रहते हैं वो, और ऐसे लगता है जैसे आटा ही खा रहे हो। ये मैंने सूखा आटा लिया है कुछ मुट्ठी, और इसमें मैंने डाले सौंफ के दाने, क्योंकि आपको पता ही है पूड़े बनाने के लिए सौंफ के दाने भी डाले जाते हैं। और ये पानी मेरा ज़्यादा गर्म हो गया है, जिसको मैं थोड़ी देर ठंडा कर दूँगी। इतने मैं पकौड़ों का सामान तैयार कर लूँगी। कुछ लहसुन की कलियाँ छील कर और पांच प्याज, तीन आलू मैंने लिए हैं। मैं इतने ही पकौड़े बनाऊंगी जो बच्चे, मैं और हस्बैंड खा सकें थोड़े थोड़े शाम के टाइम। और ये पानी ठंडा हो गया था तो मैंने छलनी से छान के इसमें मिला दिया है। चम्मच से मिलाने की कोशिश की थी लेकिन मिला नहीं, फिर मैंने हाथ से ही इसको अच्छे से घुमा घुमा के मिलाया, क्योंकि इसमें पूरा प्रेशर चाहिए होता है जल्दी जल्दी से घुमाने के लिए, जो कि चम्मच नहीं कर पाती। चम्मच को मैंने साइड रख दिया और फिर मैंने हाथ से शुरू कर दिया, क्योंकि मैंने हाथ से ही अपनी ताई को, मम्मी को करते हुए देखा है। वैसे तो कभी ऐसे देखा नहीं, लेकिन जब शादी वगैरह होती है तब हमारे वहाँ पे पूड़े बहुत फेमस हैं। शादियों में पूड़े बनाए जाते हैं, क्योंकि पहले दिन जब शादी की तैयारी शुरू होती है, वो बान वगैरह जो बैठते हैं, तो उस दिन हमारे माता पूजी जाती है, तो जिसमें जिसमें कि पूड़े का भोग लगता है और जितने भी कुनबे में घर होते हैं सबके घरों में दिए जाते हैं थाली भर भर के। तो वही उसी टाइप से मैं बना रही हूँ, क्योंकि मैंने अपनी चाची ताइयों को, दादी को ऐसे ही करते देखा है जैसे वो बनाती है। मैंने तो बनाए नहीं, लेकिन अब ससुराल में आने के बाद तो बनाने ही पड़ता है। जो काम हमें नहीं आता वो भी करना पड़ता है। तो इसको मैं अच्छे से घोल लूँगी। इसको जब तक घोलती रहूँगी जब तक कि ये एक कतार में हाथ से ना छूटे, जैसे कि एकदम से हाथ से छूट जाए गुच्छे की तरह, उस टाइप से करना है ये। इसमें थोड़ा खाना सोडा भी डालना था, लेकिन मेरे पास था नहीं, क्योंकि मैं खाने के सोडे का यूज कई बार चिकने जो बर्तन होते हैं तेल वगैरह के, उसमें यूज कर लेती हूँ नींबू के साथ, तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगा वो यूज करना, तो मैंने सौंफ और गुड़ का पानी ही इसमें मिलाया है और कुछ नहीं मिलाया, क्योंकि इसमें खाने का सोडा डालती तो ये और भी फ्लफ़ी फूले फूले बनते, तो इसलिए मैंने नॉर्मल घर के लिए ही बनाए हैं। थोड़े से पूजे जाएंगे इसमें से सुबह बसोड़े माता को, और बाकी के घर में ही खाए जाएंगे। इनके साथ साथ मीठे चावल भी बनाए जाएंगे गुड़ के, क्योंकि हमारे गुड़ के चावल ही बनाए जाते हैं। ये देखो, ये थोड़ा सा पतला है, इसमें मैं सूखा आटा और मिलाने की कोशिश करूँगी, लेकिन अभी नहीं, पहले इसको दो घंटे के लिए रख देती हूँ। और इतने मैं और कुछ किचन में बर्तन वगैरह हैं वो सब काम निपटा लेती हूँ। और सारा काम मेरा हो गया किचन का। और मैंने थोड़े से ब्राउन राइस निकाले हैं, इन्हें मैं कटोरी में नाप लूँगी। जितने चावल मैं लूँगी उतने ही मैं पानी डालूँगी। अगर मैं कुकर में बनाती तो मैं डबल पानी डालती, और मैं भगोने में बना रही हूँ तो मैं चार कटोरी पानी डालूँगी। उनको मैं अच्छे से धो लूँगी इन चावलों को। और ये भगोना मैंने गैस पे रख दिया है, जिसमें मैं आधा चम्मच से ज़्यादा घी डालूँगी, देसी घी। इसको घुमा दूँगी और धीमी आंच पे थोड़ी देर छोड़कर इसमें चावल पलट दूँगी, चावल डाल दूँगी धो के। और चम्मच की सहायता से मैं इनको अच्छे से मिक्स कर दूँगी कुछ सेकंड के लिए। और जो मेरा पानी बचा हुआ था गुड़ का, वो मैं इसमें पलट दूँगी, इसमें डाल दूँगी। और वैसे इस इस पानी में इसका पूरा नहीं पड़ेगा चावलों का, तो मुझे इसमें और गुड़ डालना पड़ेगा। और मैंने इसमें चार कटोरी पानी चढ़ा दिया है और गुड़ की डलियाँ भी मैं इसमें डाल दूँगी। गुड़ की डलियाँ मैंने इसमें डाल दी हैं, वो आपको थोड़ी झलक ही गई होंगी। और दूसरी गैस पे मैं चढ़ा लेती हूँ अपने पूड़े बनाने का तेल, क्योंकि शाम के बज रहे हैं सात, सवा सात का टाइम हो रहा है। और इतने मेरे जो पूड़े का घोल है वो भी तैयार हो गया होगा।
हमारे तो दिल्ली में इनको पूड़े ही बोलते हैं, मेरी नानी के वहाँ पे पुआ बोलते हैं और मेरी सास यानी कि मेरे यहाँ पे ससुराल में इनको गुलगुले बोलते हैं, लेकिन मैं तो इनको पूड़े ही बोलती हूँ। ये तेल है, बिल्कुल सूचा तेल है, नई बोतल में से निकाला है, क्योंकि पूजा पाठ के, पूजा वगैरह के लिए जो भी चीज़ यूज़ करो वो एकदम से सूची होनी चाहिए, साफ़ सुथरी स्वच्छ होनी चाहिए। यहाँ तक कि गैस, चूल्हा, किचन अपने आप को भी साफ़ सुथरा करके ही ये सब काम करने चाहिए। इसको मैं थोड़ा सा और घोल लूँगी, क्योंकि इतने मेरा तेल गर्म होगा इतने मैं इसमें और हाथ मार लेती हूँ और अच्छे से सेट हो जाएगा ये। मुझे इतने परफेक्टली बनाने तो नहीं आते जैसे मेरी चाची ताइयाँ बनाती हैं, बड़े बड़े गुल मोटे मोटे एकदम से फूले फूले, बहुत टेस्टी भी लगते हैं वो खाने में। लेकिन उस टाइप के तो मुझे बनाने आते नहीं, क्योंकि मैं तो कभी कभार ही बनाती हूँ, कभी कन्या बिठाई नवरात्रों की या बसोड़े में तभी बनाती हूँ मैं, ऐसे कभी नहीं बनाती कि हाँ जब मन किया बना लिया। वैसे ये मेरे हस्बैंड को बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। और मेरी कढ़ाई का तेल गरम हो गया था, जिसमें मैंने जल्दी जल्दी इसमें डालने शुरू कर दिए। तेल इतना गरम हो गया था कि डालते ही कुछ पूड़े मेरे लाल लाल से हो गए थे, जिन्हें मुझे जल्दी से निकालना पड़ा, वरना वो जल जाते। और साइड की गैस पे देखिए मेरे धीमी धीमी आंच पे मेरे गुड़ के चावल भी पक रहे हैं। उल्टे हाथ से मैं इन सबको अलग अलग कर दूंगी, अगर अलग नहीं करूंगी तो ये सारे एक साथ चिपक जाएंगे। और वो जो पहले डाले थे वो मैंने निकाल लिए हैं साइड में प्लेट में, वो चार पांच थे उनको मैंने निकाल लिया है, इसलिए क्योंकि पहले जो होते हैं वो पूजने में भी काम आते हैं। और अगर कोई चीज़ हम बना रहे हैं और उसे पूज के पहली चीज़ ही हमारी जल जाए या ख़राब हो जाए, उसे पूजने के लिए हम रख दे तो अच्छा नहीं लगता देवी देवताओं को चढ़ाते हुए, तो इसलिए उनको मैंने पहले ही निकाल लिया था। और ये है देखो कैसे गोल गोल बने हैं मेरे पूड़े, छोटे हैं साइज में लेकिन अच्छे बने हैं। अब ये दूसरी बार का है, हमें ये गुलगुले यानी कि जो पूड़े डालने होते हैं तो ये पूरी तेज़ आंच पे डालने होते हैं और धीमी आंच पे उतारने होते हैं। नौ दस साल मुझे भी हो गए अपने ससुराल में आए तो कुछ कुछ वर्ड तो मैं इनके ही यूज करती हूँ। अब मुंह से मेरे से गुलगुले निकल गया था। वैसे ऐसे ऐसा कोई वो नहीं है कि मैं इनकी लैंग्वेज सीख जाऊँ या इनकी भाषा ही बोलूँ, नहीं, मैंने आज तक इनकी भाषा का एक भी शब्द नहीं बोला है। सिर्फ ये गुलगुले इसलिए बोल देती हूँ क्योंकि मुझसे छोटे छोटे बनते हैं तो वो गुलगुले जैसे ही लगते हैं। पूड़े मेरे घर इसलिए बोले जाते हैं, वो थोड़े बड़े बड़े भी होते हैं, मतलब वैसे हमारे वहाँ पे इनको पूड़े ही बोलते हैं। और ये मेरे दूसरी कढ़ाई के भी पूड़े हो गए हैं, जिन्हें मैं अलग कर लूँगी तरोने से, क्योंकि इसमें मुझे उल्टे हाथ का ही यूज़ करना पड़ रहा है। अगर मैं हाथ धोने के लिए चली गई तो ये चिपक जाएंगे, तो इनको मैं उल्टे हाथ से जल्दी से थोड़ा सा इनको छेड़ दूंगी, अलग-अलग कर दूंगी और सीधे हाथ से उतार लूँगी। और ये देखिए मैंने दूसरी बार के कढ़ाई के पूड़े भी उतार लिए हैं। एक प्लेट भर के मैंने पूड़े तैयार कर लिए हैं। अब तो मैं इन्हें छुपा के यानी कि इनको उठा के रख दूंगी अच्छी तरह से ढक दाब के, क्योंकि अगर इनको साथ के साथ ढक दाब के नहीं रखते हैं तो ये हवा लगने से टाइट हो जाते हैं बहुत ही ज़्यादा और खाने में भी प्रॉब्लम होती है। तो इनको सॉफ्ट और नरम बनाने के लिए इनको मैं कपड़े में और इस रोटी रखने के बेसन में मैं इनको दबा के रख दूंगी। अब बारी आ गई पकौड़ों की, क्योंकि बच्चों को पता है मम्मी रसोई में कुछ तेल भून कर रही है, तो इसीलिए तेल के साथ कुछ तलना भुनना कर रही है, तो उनको खुशबू पहुंच ही जाती है। और वो देखने वो आते तो हैं, देखते हैं मम्मा क्या बना रहे हो, मम्मा क्या बना रहे हो। तो मैंने कहा बेटा मैं सुबह पूजा का सामान तैयार कर रही हूँ। अगर उस बीच उनके उनको उनको सरप्राइज़ ना मिले पकौड़ों का या पराठों का या किसी भी चीज़ का तो अच्छा नहीं लगता। तो उनको पता नहीं है कि मैं पकौड़े बना रही हूँ। उनके लिए मैंने रोटी सेक दी थी, उन्होंने खा भी ली एक दो एक दो रोटी। और इस पकौड़े के पेस्ट में मैंने मसाले डाल दिए हैं, बिल्कुल हल्के मसाले जो बच्चों के अकॉर्डिंग ही हैं और टेस्ट के अकॉर्डिंग यानी कि स्वाद अनुसार नमक डाला है। और इसमें मैं पानी से घोल लूँगी। इस बर्तन को मैं चेंज कर लूँगी क्योंकि इसमें पकड़ने के लिए स्पेस बिल्कुल भी नहीं है। इसकी किनारी बहुत पतली सी है, जिससे कि मेरे दूसरे हाथ की उंगलियां ख़राब हो रही थी, तो मैंने इसको चेंज कर लिया हैंडल वाले में। और मैं तेल मेरा ऑलरेडी गर्म ही था, तो मैंने जल्दी जल्दी पेस्ट बनाकर पकौड़ों को उसमें उतार दिया है। हाथ से उतारने से पकौड़ों में अलग ही टेस्ट आता है। वैसे तो चम्मच से भी उतार लेती हूँ, चम्मच से मैं जब उतारती हूँ, जब मैं कढ़ी वगैरह के लिए बनाती हूँ, थोड़े बनाने होते हैं, क्योंकि कढ़ी के लिए छोटे-छोटे पकौड़े बनाए जाते हैं, उसमें बेसन ज़्यादा होता है और खाने वाले पकौड़ों में बेसन की मात्रा कम ही रखी जाती है, जो हाथों से ही उतारे जाते हैं। और मैं हाथ धो लूँगी क्योंकि मुझसे उल्टे हाथ से पकौड़े नहीं उतरेंगे।
सीधे हाथ से ही मैं पकौड़े उतारूंगी, क्योंकि ये प्रोसेस मैं हर बार ऐसे ही चलाती हूँ। जब भी मैं पकौड़े उतारती हूँ, मैं पहले हाथ धो के आती हूँ पकौड़ों को कढ़ाई में छोड़ के, फिर मैं उनको सीधे हाथ से निकालती हूँ या पलटती हूँ, जो भी उनको अलट पलट जो भी करना होता है वो करती हूँ। क्योंकि प्याज के पकौड़ों में थोड़ा टाइम लगता है। तेज़ आंच पे तो हम इन्हें डाल देते हैं, लेकिन इनको धीमी धीमी आंच पे हमें आ, सेक लगानी पड़ती है, वरना ये अंदर से कच्चे और पिलपिले से रह जाते हैं। थोड़े से टाइट और कुरकुरे से बनाने के लिए इन्हें हमें धीमी आंच पे ही पकाना चाहिए। और जिनको थोड़ी जल्दी रहती है वो मीडियम भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। और पकोड़े मेरे हो गए हैं, कलर भी इनका चेंज हो गया है। इन्हें मैं उतार लूँगी और अपनी बड़ी बेटी को आवाज़ लगा दूँगी, वो ले जाएगी। वैसे वो सॉस मांगते हैं पकौड़ों के साथ, सॉस हमने रखना बंद कर दिया है क्योंकि बच्चों के लिए सॉस अच्छी नहीं होती। फ़िलहाल उनको बिना सॉस के ही इनका मज़ा लेना होगा। और ये बन गए हैं मेरे बेटियों के लिए पकोड़े, कम मिर्च के हैं। और दूसरे जो ये भी दूसरी जो कढ़ाई में ये भी बेटियों के लिए हैं, जितना खाएंगी खा लेंगी, बाकी का आ, हम खा लेंगे, वरना हम सुबह खा लेंगे। पकौड़ों का ऐसा कुछ बासी भी नहीं होता कि उनको अगले दिन ना खाया जाए। हलवाई की दुकान से भी हम लाते हैं, कौन सा वो एकदम से फ्रेश रहता है, वो भी एक दो दिन पुराना ही रहता है। और ये चावल मेरे बन गए हैं। दूसरी गैस पे मैंने दूध रख दिया है, उसमें मैंने पत्ती डाल दी है, चीनी, अदरक अदरक कस के डाल दूँगी, क्योंकि आज हम पकौड़ों के साथ चाय लेंगे। पकौड़ों के साथ चाय बहुत अच्छी लगती है, वरना वैसे अलग से चाय पियो तो अच्छी नहीं लगती। तो मैं जब भी पकौड़े या पराठे बनाती हूँ तो चाय ज़रूर ही बनाती हूँ, कभी अवॉइड ही नहीं करती। और दूसरी बार के पकौड़े अभी तल रहे हैं मेरे, बेटी मेरी अभी आई नहीं है, जब वो आएगी ले जाएगी। और क्योंकि छोटी बेटी मेरी सो रही है, उसको जगाएंगे, फिर उसको पकोड़े खिलाएंगे, वो एकदम से उठ के बैठ जाएगी, बोलेंगे बाबू पकोड़े खा लो, तो एकदम से उठ के बैठ जाएगी। उसको ऐसी चीज़ें बहुत पसंद हैं। और ये मेरे लास्ट के पकोड़े हैं। तब तक मैंने चाय को गैस पे रखा हुआ था धीमी धीमी आंच पे, क्योंकि ये मैंने दूध में पत्ती ही डाली है। दूध मेरा काफ़ी बचा हुआ था, क्योंकि बच ही जाता है, दो दूध आते हैं सुबह के टाइम, एक गाय और एक भैंस, तो भैंस का ज़्यादा बच जाता है मेरा।
इस चाय को मैं थोड़ा थोड़ा घुमा दूँगी, क्योंकि भगोना मेरा छोटा है, इसमें पानी गर्म करती हूँ ना तो इसीलिए पीने के लिए पानी बॉईल करते हैं। तो आज इसमें मैंने चाय बना दी। जिसमें चाय बनानी थी उसमें मैंने चावल बनाए हैं मीठे सुबह बसोड़े पूजने के लिए। और ये गैस मैंने कर दी बंद। और ये लास्ट के पकोड़े भी मेरे हो गए हैं। इन सभी को मैं एक जगह कर दूँगी ट्रे में। ओवल साइज़ की मेरी ट्रे है जिसमें मैं पकोड़े साइड में रख दूँगी। इसमें एक तरफ कम मिर्च के हैं और एक तरफ ज़्यादा मिर्च के हैं, यानी कि सही मिर्च के हैं, जो अपने आप ही पता चल जाएगा कि ये मिर्ची के हैं और ये कम मिर्ची के हैं। और इस कढ़ाई को मैं ढक दूँगी क्योंकि इसमें भी गर्म तेल है। इसको थोड़ी देर ठंडा होने के बाद मैं किसी स्टील के बर्तन में रख दूँगी डाल के, क्योंकि गरम तेल का यूज़ मैं कम ही करती हूँ। और ये देखो मैंने पकोड़े इसमें रख दिया, उनका तेल जो भी था वो उस प्लेट में निचड़ गया था। ये पकोड़े की ट्रे और ये मेरे पूड़ों का, देखो ये चीज़ मैंने बनाई है। पूड़े मैं सुबह पूजूंगी पूजा में, सुबह के टाइम आप देखना मैं कैसे पूजा करती हूँ बसोड़े माता की। और ये चाय मैंने छान ली है। और फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, मेरी मेहनत पे थोड़ा सा भी आपको कुछ चेंज नज़र आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, और कुछ ना कर सको तो। और गुड नाइट, सोमवार की ये रात है, ये तो दिन ख़त्म हो गया। और ये है morning Tuesday. Good morning friends. ये थाली मैंने सजाई है बसोड़े के लिए, चावल, पूड़े, पानी का लोटा और चने की दाल है जो भिगो दी थी। ये भगोना, कुकर, गाय भैंस जो भी बनानी होती है वो बनाते हैं। ये चार गोल गोल छोटी छोटी सी बिंदियाँ हैं, टिक्की जिसको रोटियाँ बोलते हैं, चांद, सूरज, और ये सात बत्तियाँ बनाई हैं, ये सात गोले बनाए हैं और एक पृथ्वी बनाई है। ये ऐसे ही बनाए जाते हैं और इनके ऊपर काला और यानी कि हल्दी का टीका किया जाता है। और हल्दी है साइड में, धूप बत्ती है, माचिस है। और ये मेरी थाली तैयार हो गई है। और ये थाली जब काम आएगी, जब मेरी बेटी बड़ी हो जाएगी, अगर उसके टाइम पे ये पर, परंपरा रही तो उसको ये देखने में आसानी रहेगी कि ऐसे ही बसोड़े की थाली बनाई जाती है। और मैं अब पूज रही हूँ बसोड़े माता का पूजा कर रही हूँ। एक पत्थर ले लिया है मैंने, ये हमेशा बाहर मेरे मेन गेट के पास रखा रहता है। कभी गाय वगैरह को रोटी वगैरह देनी हो तो मैं इसके ऊपर ही रख देती हूँ।
और मैंने स्वस्तिक काढ़ा था पहले। और ये आप देख रहे होगे मैं बाहर ना जाके घर में ही नल के पास पूजा कर रही हूँ। हाँ, मेरी सास ने मुझे ऐसे ही बताया था कि यहाँ पे भी पूजा कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी लोग बोरिंग के पास ही पूजा करते हैं। तो बोरिंग में और घर के नलके में कोई अंतर नहीं है। जैसा मेरी सास ने बताया वैसा ही मैं करती हूँ। और जो भी सामान था वो मैंने आधा आधा यहाँ पे इस पत्थर पे पूज दिया है। और मैं धोख ले लूँगी, आशीर्वाद ले लूँगी। और पूजा मेरी कंप्लीट हो गई है। अब मैं जा रही हूँ छत पे, छत पे करने के लिए। छत के पे भी मेरी मोटर से पानी आता है, तो दो जगह तो बनता ही है पूजा करना। और ये पूजा मेरी कंप्लीट हो गई है। तो फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much, bye bye.